जय हिंद दोस्तों, देखिए welcome to the GS world. आज से देखिए हम आपकी मैथ की प्रैक्टिस सेट की क्लास शुरू करने जा रहे हैं, जो आपकी आगामी परीक्षा जैसे RAILWAY GROUP D अभी इस समय चल रहा हुआ है, चल रहा है, SSC CGL के लिए हो गया, एसएससी की जितनी भी परीक्षा जिसमें मैथ पूछी जाती है, SSC CPO, SI inspector, S police के लिए, UP Police के लिए, जिसमें भी मैथ आती है उसके लिए बेहद ये क्लास ज़रूरी है। तो आ, तो बने रहिए मेरे साथ, ठीक है। इसका हम पहला क्वेश्चन लेते हैं। ये देखिए पहला क्वेश्चन है आपका, तीन धनात्मक संख्याएँ हैं का अनुपात ग्यारह अनुपात बारह अनुपात पंद्रह है, यदि उनके वर्गों का योग 1960 हो तो संख्याओं का योग क्या होगा, ठीक है। तो देखिए हम इन जो रेशियो में दिया है इसको हम एक काम करते हैं, रेशियो को हम x मान लेते हैं, इलेवन एक्स, ठीक है, प्लस ट्वेल्व एक्स और पंद्रह एक्स, और इनके वर्गों का योग, इनके वर्ग कर लेते हैं हम, हाँ इनका वर्ग कर लेते हैं। ये देखिए इनका जब वर्ग करेंगे तो ये एक सौ इक्कीस एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका one forty four x square और ये हो जाएगा two two five x square. अब इन तीनों को हम इस इनको हम जोड़ देंगे तो इनको हम जोड़ने पर हम संख्या पाएंगे पाँच चार नौ एक दस, हासिल लगा चार दो छः दो आठ आठ एक नौ, ठीक है, और दो दो चार आपका चार एक्स स्क्वायर, ये हो गया आपका फोर नाइन्टी एक्स स्क्वायर, ठीक है। और फोर नाइन्टी एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमें क्या दे के रखी है, उन्नीस सौ साठ दे के रखी है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी उन्नीस सौ साठ, ठीक है। जीरो से जीरो काट देंगे, उनचास चौको छियानवे, एक सौ छियानवे। एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू। अब मैं बोला तो संख्याओं का योग, तो हमने संख्या क्या मानी थी इलेवन एक्स, ये आपका इलेवन एक्स, ठीक है, plus twelve x plus fifteen x, इन तीनों को जब जोड़ेंगे तो हमारा आएगा अड़तीस एक्स, और एक्स की हमें वैल्यू अभी हमने क्या निकाली है, टू निकाली है, ठीक है। टू को यहाँ रख देंगे, अड़तीस दोनों छिहत्तर, ठीक है, छिहत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, सुरेश किसी काम को बीस दिन में कर सकता है, वह पाँच दिनों तक काम करता है, ठीक है। तो सुरेश है, हाँ सुरेश बीस दिन, बीस दिनों में कर सकता है, ठीक है। और इसकी एफिशिएंसी भी हम मान लेंगे, कार्य क्षमता यानी एफिशिएंसी बोलेंगे तो वो भी हम बीस ले लेंगे, ठीक है, जिसमें कि वो पाँच दिन काम कर लेता है, तो एफिशिएंसी तो इसकी आ गई, यानी एक दिन में वह एक काम कर रहा है सुरेश। अब वह पाँच दिनों तक काम करता है, पाँच दिनों तक काम करता है तो ये माइनस पाँच इसका घटा दीजिए, माइनस पाँच घटा देंगे तो ये पंद्रह आ जाएगा, यानी अब पंद्रह दिन का जो काम है वो शेष काम, अब पंद्रह दिन का काम बचा हुआ है तो शेष काम को दस दिनों में राम करता है, ठीक है, शेष काम दस दिनों में राम करता है, तो राम का एक दिन का काम कितना आ जाएगा भाई, पंद्रह दिन का काम है तो दस से इसको डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच दूनी पाँच, नहीं सॉरी पाँच से आई पंद्रह और पाँच दूनी दस, और ये आपका आ जाएगा थ्री अपॉन टू यानी वन पॉइंट फाइव। सुरेश, अब देखिए अगला क्या बोल रहा है, सुरेश और राम दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। तो सुरेश और राम दोनों मिलकर उस काम को, ठीक है, तो टोटल काम कितना हमारा 20 है, और सुरेश और राम दोनों मिलकर मतलब कि इस काम को कितने दिन में समाप्त है, सुरेश की एफिशिएंसी कितनी है यहाँ पे, सॉरी एक मिनट, सुरेश की एफिशिएंसी 1 है और राम की एफिशिएंसी 1.5 है, ठीक है, यानी टोटल मिला के कितनी हो गई आपकी, ढाई हो गई, ठीक है। अब ढाई से हमें से इसको हम डिवाइड कर देंगे तो हम पॉइंट से हटाएंगे तो जीरो आएगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ, ठीक है, पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी हमारा ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। यानी सुरेश और रमेश मिलकर आठ काम, मतलब कि आठ दिन में ये पूरा काम कर देंगे। I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है, एक पानी का टैंक की क्षमता 18 बाल्टी पानी है, ठीक है, एक कोई पानी का टैंक है उसकी क्षमता जो है, उसकी क्षमता जो है 18 बाल्टी पानी की है, ठीक है। प्रत्येक पाल प्रत्येक बाल्टी में 9 लीटर पानी आता है, ठीक है, प्रत्येक बाल्टी में 9 लीटर पानी आती है, अट्ठारह गुणे नौ करेंगे तो हमारा ये आ जाएगा, यानी अठारह नौ या एक सौ बासठ आ जाएगा करीब। और यदि बाल्टी की क्षमता साढ़े तेरह लीटर हो, यदि बाल्टी की क्षमता साढ़े तेरह लीटर हो तो उसी टैंक को भरने के लिए पानी की कितनी बाल्टियाँ चाहिए। तो इसकी एक ट्रिक्स है, अट्ठारह गुणे नौ, ठीक है, हाँ, अट्ठारह गुणे नौ अपॉन एक्स इंटू एक्स को मान लेंगे, मतलब कि पानी की कितनी बाल्टियाँ चाहिए, ये बाल्टी की हमने मा-, मान लेते हैं, और साढ़े तेरह लीटर हो, ठीक है। तो हम इससे काटेंगे, देखिए नौ से काटेंगे, सॉरी इसको दशमलव से हटाइए, जीरो बढ़ाइए, ठीक है, नौ नौ एक कम नौ और फिर चार बचेगा, यानी नौ पन्ना पैंतालीस, ठीक है। अब इससे काट दीजिए, तीन छंग अट्ठारह और तीन पचे पंद्रह, अब इससे काटेंगे पाँच दूनी दस, हाँ, और छः बचा और ये दो बचा, सिक्स और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा हमारा बारह, यानी हमें बारह, कितनी बाल्टी, पानी की बाल्टियाँ चाहिए तो बारह चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक रेलगाड़ी है, एक रेलगाड़ी छिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलते हुए च-, चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से समान दिशा में चलते हुए एक व्यक्ति को छः सेकंड में पार करती है। देखिए जब, जब रेलगाड़ी जब दोनों, अ, सा-, समान दिशा में चल रही होती हैं, जैसे ऐसे ऐसे चल रही होती है, तो दोनों को हम जो स्पीड होती है, यानी इसकी मान लीजिए एक्स वन स्पीड है और इसकी एक्स टू स्पीड है, तो हम दोनों की स्पीड को हम माइनस कर देते हैं। यदि मान लीजिए दोनों विपरीत दिशा से आ रही होती हैं, विपरीत दिशा से अगर आ रही होती है, अगर इसकी स्पीड एक्स वन है और इसकी स्पीड एक्स टू है, तो इन दोनों को हम प्लस कर देते हैं। I hope यहाँ से आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो अब इसमें समान चल से चल रहा है, मतलब एक के पीछे एक, ठीक है। तो अब ये हो जाएगा यहाँ पे बहत्तर है। देखिए एक रेलगाड़ी छिहत्तर, छिहत्तर किलोमीटर, अ, प्रति घंटे की चलते हुए ब-, चार किलोमीटर की चाल से समान दिशा में चलते हुए एक व्यक्ति को छः सेकंड में पार करती है। तो आपका छिहत्तर जो है इससे आप चार घटा देंगे तो आपका बहत्तर आ जाएगा, यानी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और छः सेकंड में एक व्यक्ति को छः सेकंड में पार करती है, ठीक है। यानी स्पीड का आपका स्पीड क्या होता है, स्पीड का फॉर्मूला होता है स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड आपकी कितनी दे रखी है, स्पीड आपकी दे रखी है बहत्तर, हाँ बहत्तर दे रखी है। अब डिस्टेंस हमें निकालना है, ठीक है, और टाइम कितना दे रखा है आपका, टाइम दे रखा है छः सेकंड। अच्छा, ये किलोमीटर प्रति घंटे में इसको मीटर में चेंज करने के लिए, मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करा देंगे। तो देखिए काटेंगे अट्ठारह चौक बहत्तर, ठीक है, अट्ठारह चौक बहत्तर हो गया, और इधर हो जाएगा छः चौक को चौबीस और चौबीस पंचे एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस मीटर इसकी डिस्टेंस आ जाएगी। ये रेलगाड़ी की लंबाई है, रेलगाड़ी की लंबाई है, जो ऑप्शन नंबर सी है हमारा, सॉरी बी होगा आपका, राइट होगा, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया कोई क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ये स्टैटिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। स्टैटिक्स का क्वेश्चन लिया गया हुआ है, एक वितरण का माध्य बाईस है और मानक विचलन दस है, विचरण का गुणांक मान क्या होगा। तो वेरिएंट ऑफ कॉफिशिएंट बोला है, इसका फॉर्मूला होता है, वेरिएंट ऑफ कॉफिशिएंट का फॉर्मूला होता है मानक विचलन, यानी मानक विचलन अपॉन माध्य इनटू हंड्रेड, ठीक है। तो मानक विचलन आपका कितना दे रखा हुआ है, दस दे के रखा हुआ है, और ये आपका नीचे दे रखा है माध्य आपका बाईस दे के रखा हुआ है, और इंटू हंड्रेड से इसका मल्टीप्लाई करा देंगे। तो इसको सबको काटे पीटेंगे तो हमारा जो पैंतालीस पॉइंट पैंतालीस इसका आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। इसका फॉर्मूला आपको याद भी रखने की ज़रूरत है, ये जो फॉर्मूला है आपको याद करने की ज़रूरत है। वेरिएंट ऑफ कॉफिशिएंट का फॉर्मूला होता है मानक विचलन अपॉन माध्य इंटू हंड्रेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन है, एक ट्रक बारह घंटे में सात सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करता है, ठीक है। तो बारह घंटे में आपको पता होगा स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। अगर ए, ए, इसका बारह घंटे यानी बारह घंटे टाइम ले लेते हैं और डिस्टेंस कितनी है साढ़े सात सौ अस्सी, सॉरी, इसको काटेंगे बारह छिंग बहत्तर और चार कितना बचा, बारह छिंग बहत्तर यानी छः बचा, और छः यानी साठ, यानी बारह पंचे साठ यानी पैंसठ। स्पीड, ट्रक की स्पीड जो आ गई हमारी पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा आ गई। एक कार जिसकी गति ट्रक की गति से, ट्रक की गति से सात किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। अब इसमें अगर हम सात ऐड कर देंगे, बोल रहा है सात किलोमीटर अधिक है, तो सात पाँच बारह यानी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे ये कार की रफ्तार आ गई। तो बोल रहा है अगर बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे से कार चल रही है तो ग्यारह घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगी। तो आपको सिंपल सा आंसर पता ही चल जाएगा। ये वाला फॉर्मूला जैसे लगाएंगे, स्पीड, स्पीड कितनी देर की रखी है आपकी, बहत्तर दे रखी है, हाँ, और डिस्टेंस आपको निकालना है और टाइम आपको दिया है ग्यारह घंटे, तो ग्यारह से इसका मल्टीप्लाई कराएंगे, इधर ऊपर कर लेते हैं, तो ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह सते सतहत्तर, इसको का दो, दो सात दो नौ और ये सात सौ बानवे, यानी सात सौ बानवे आपका आंसर आ गया। यानी कार जो कार कितना दूरी तय करेगी, सात सौ बानवे किलोमीटर। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा।
I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हमने लिए हुए हैं, बैक ईयर के भी क्वेश्चंस हैं और SSC CGL mains के भी क्वेश्चन हैं। आप अगर डेली इन क्वेश्चंस को लगाएंगे तो आपका एक या दो महीने में कोई भी एग्ज़ाम आप दे रहे होंगे तो उसमें आपको अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लिया गया है, यदि एक परीक्षा में पास व फेल हुए छात्रों का अनुपात, ये क्या है, पास है, ठीक है, एक मिनट, ठीक है, ये देखिए पास और फेल, ठीक है, पास और फेल के छात्रों का अनुपात 25 है और ये 4 है। टोटल अच्छा कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा आपका 29, हाँ 29 आर मान लीजिए, 29 रेशियो में तो 29 हम रेशियो में मान लेते हैं। यदि 5 छात्र आ जाएं, ठीक है, बोल रहा है यदि 5 छात्र आ जाएं आपके, हाँ, और फेल हुए छात्र कम हो जाएं, फेल, फेल हुए 2 छात्र कम हो जाए, तो फेल वाले हमारे पास कितने थे, 4 थे, हाँ, यदि 5, ये टोटल छात्र की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टोटल छात्र आपके हो जाएंगे, टोटल छात्र का जो डेटा आ जाएगा 29 आर, ये पास और फेल दोनों छात्र के। अब इसीलिए हमने यहाँ पे 29 आर के लेकर रखा हूँ कि इसमें टोटल हमने कैंडिडेट्स लिए हैं। तो यही बोल रहा है यदि 5 छात्र और आ जाए, ये नहीं बोला है कि 5 छात्र पास वाले आ जाएँ, इसमें बोला है 5 छात्र और आ जाएँ, तभी हमने उनतीस आर प्लस फाइव लिया हुआ है, ठीक है। और नीचे हम कर देते हैं और 2 छात्र कम हो जाए, यानी फोर are से फोर रेशियो, यानी ये वाला हमने ये रेशियो हो गया, ये रेशियो हो गया, ये फोर रेशियो से 2 हमें घटा ले तो पास हुए छात्रों का, पास हुए छात्र और फेल हुआ छात्रों का अनुपात बाईस अनुपात तीन आ जाता है, ठीक है। तो पास हुए छात्र कितने हो जाएंगे, 22, अच्छा ये पा, पास हुए छात्र हैं, ठीक है, तो टोटल छात्र कितने हो जाएंगे, ऊपर तो टोटल की वैल्यू दे रखी है ना, तो टोटल की वैल्यू हम ले लेंगे 22 3 25, इन दोनों को जोड़ देंगे 22 और 3 25, ठीक है, तो ऊपर आ जाएगा 25 और नीचे आपका जो फेल हुए छात्र है, ये तो फेल हुए छात्र का डेटा है, तो ये हम फेल हुए छात्र का डेटा ले लेंगे। इन सबको काटे पीटेंगे तो देखिए काट लेंगे, 29 यहाँ कितना होता है सत्तासी, सत्तासी आर प्लस तीन पचे पंद्रह, हाँ, और पच्चीस चौको सौ आर और माइनस पच्चीस दूना पचास आपका, ठीक है। सत्तासी से इधर, सत्तासी आर को इधर ले आएंगे हम, माइनस हंड्रेड are, और ऊपर इस, इसको इधर माइनस ले आएंगे, पंद्रह माइनस पचास कर लेंगे, ठीक है। सत्तासी से घटाएंगे माइनस तेरह आ जाएगा, तेरह आर, और इधर आ जाएगा आपका माइनस पैंतीस, ठीक है। तेरह से काट देंगे आपका, तेरह से, रुकिए ये यहाँ पे कुछ दोस्तों गड़बड़ हो रही है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ी सी कुछ लग रहा है काउंटिंग में गड़बड़ हो रही है, इसको यहीं पे थोड़ा सा छोड़िए, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ, इसको अभी सॉल्व करता हूँ थोड़ी देर में। देखिए ये क्वेश्चन है, किसी समान व्यास तथा ऊंचाई के बेलन का आयतन P तथा समान त्रिज्या की गेंद का आयतन Q है, ठीक है। अच्छा समान व्यास दे के रखा हुआ है हमें, व्यास का मतलब, आपका व्यास का मतलब जानते हैं, ये जैसे ये डायामीटर है, डायामीटर जो होता है वो त्रिज्या का, त्रिज्या जो होती है डायमीटर की आधी होती है, यानी ठीक है, डायमीटर से अगर हम दो का डिवाइड कर देंगे तो हमें त्रिज्या आ जाएगी, यानी रेडियस आ जाएगी उसकी, ठीक है।
तथा बेलन की तथा ऊंचा तथा ऊंचाई के बेलन का आयतन पी दिए के रखा हुआ है, ठीक है। तो अगर हम आर के, अगर हम डायमीटर को हम दो मानेंगे, ठीक है, तो हमारा रेडियस कितना आ जाएगा भाई, डायमीटर को अगर हमने दो माना तो रेडियस हमारा एक आ जाएगा, यानी आर की वैल्यू आपकी एक आ जाएगी। हाँ, और ऊंचाई के बेलन यानी समान है, समान है तो यानी एच बराबर हो जाएगा आपका डी, हमने टू माना था ना व्यास, तो इसको हमने आर भी ले लेंगे, सॉरी टू आर ले लेंगे ऊंचाई, यानी एच की वैल्यू आपकी टू आर हो जाएगी, ठीक है। तो पाई, और आपको फॉर्मूला पता होगा बेलन के आयतन का, पाई आर स्क्वायर एच होता है, बेलन का फॉर्मूला आपको पता होगा पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। और समान त्रिज्या की गेंद का आयतन, गेंद का जो फॉर्मूला होता है four by four, four by three pi R, pi R cube, ठीक है। यहाँ पे लिख लीजिए आप इसको pi four by three pi R cube, ठीक है, और अपॉन पी अपॉन क्यू, बोल रहे हैं ना पी अपॉन क्यू का क्या होगा, तो हमने पी इसको मान लिया था भाई, आयतन पी हो गया, ऊपर वाला आयतन पी और नीचे वाला गेंद का आयतन पी क्यू हो गया, ठीक है। अब ये आर, आर स्क्वायर जो आपको दे रखा है, यानी एच की वैल्यू जो दे रखी है वो आपकी टू आर है, यहाँ पे टू आर हम लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, तो टू आर हो गया। हम यहाँ से टू आर स्क्वायर और इंटू are, तो आर क्यूब हो जाएगा, तो इससे और इससे हम इसको काट देंगे, पाई से पाई काट देंगे, ठीक है, पाई से पाई काट देंगे, और इधर ये दो बचा था आपका, दो से आप दो काट देंगे, दो दूनी चार, और ये तीन पलट जाएगा, यानी पी अपॉन क्यू की वैल्यू जो आ जाएगी, पी अपॉन क्यू की वैल्यू आ जाएगी three by two, three by two. लेकिन ऑप्शन हमें मिल नहीं रहा है, यानी ये ऑप्शन थोड़ा सा मिस्टेक है, इसको वन हटा देंगे और सी डी नंबर आपका ऑप्शन, ऑप्शन ठीक हो जाएगा, यानी थ्री बाई टू आपका आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक सिलेंडर की ऊंचाई है, एक सिलेंडर की ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है, यानी जो सिलेंडर है हमारा उसकी ऊंचाई है आपकी चौदह सेंटीमीटर, ये सिलेंडर है आपका, हाँ, इसकी ऊंचाई जो है चौदह सेंटीमीटर है, हाँ, और इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको पाँच सौ अट्ठाईस दिया हुआ है, यानी वक्र पृष्ठ, यानी वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच, इसका फॉर्मूला आपको दिया हुआ है टू पाई आर एच का बराबर दिया हुआ है पाँच सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अच्छा ठीक है, इसका आयतन हमें ज्ञात करना है, यानी आयतन यानी पाई आर स्क्वायर एच की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है। समझते हैं यहाँ पे, देखिए टू पाई आर एच की यानी टू को इधर ले लेंगे और पाई की वैल्यू कितनी होती है बाईस बटे सात इंटू आर करेंगे, आर की वैल्यू आपकी दे रखी है, आर नहीं दे रखा है सॉरी, ठीक है, और एच की वैल्यू आपकी चौदह सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है।
इधर चौदह सेंटीमीटर दे रखी है और उसके बराबर दिया है पाँच सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो अब देखिए पाँच सौ अट्ठाईस दिया है, बाईस से काट देंगे हम, बाईस से ये काटेंगे, बाईस बाईस दूनी चवालीस और छः बचा बाईस चौक अट्ठासी, हाँ बाईस चौक अट्ठासी चौबीस आ गया। इधर से काट देंगे सात दूनी चौदह और दो से काटेंगे बारह और दो से काटेंगे इधर छः, यानी आर की वैल्यू हमारी आ जाएगी छः सेंटीमीटर। अब हमें देखिए आर पता हो गया, एच पता हो गया, अब हम बेलन का आयतन आराम से निकाल लेंगे। तो पाई की वैल्यू आपकी बाईस बटे सात, ठीक है, आर की वैल्यू आपकी दे रखी थी, आर की वैल्यू छः आनी थी, यानी छः का स्क्वायर हो गया, यानी छः गुणे छः लिख लेते हैं, और एच की वैल्यू हमारी जो है वो चौदह सेंटीमीटर है। सात से काटेंगे, सात दूनी चौदह, बाईस और छः दूनी बारह दूनी छः छः छंग छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, ठीक है, बहत्तर और गुणे बहत्तर गुणे बाईस, हाँ तो हम काट देंगे दो दूनी चार, ठीक है, दो दूनी चार। अब देखिए चार दो ऑप्शन में आ रहा है, ठीक है, दो ऑप्शन में आ रहा है, फिर से इसको थोड़ा सा हल करते हैं, दो दूनी चार, दो दूनी चार हो गया और फिर दो सत्ते चौदह हो गया, फिर दो दूनी चार और दो सत्ते चौदह हो गया, चार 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 आठ और ये चार एक पाँच, यानी पंद्रह सौ चौरासी आपका आंसर आ जाएगा। और ये हम जो बेलन का आयतन होता है वो हमेशा क्यूब में आता है, ठीक है, तो पंद्रह सौ चौरासी इसका आंसर हो गया। I hope ये आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिया हुआ है, एक त्रिभुज के कोण है जो दिए गए हैं, टू एक्स डिग्री दिया गया है, हाँ ठीक है, टू एक्स डिग्री दिया गया है, हाँ, और ये दिया गया है three x degree minus eight और फाइव एक्स डिग्री माइनस एक सौ उनतीस। अच्छा, इनका जो त्रिभुज के सबसे बड़े कोण की बात आपको पता होगा कि तीनों कोणों के त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो होता है वो हमेशा 180 डिग्री होता है, ये आपको बखूबी पता होगा, ठीक है। तो कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, इसकी वैल्यू हो जाएगी 180 डिग्री, ठीक है। यानी इन तीनों को हम कोण को ऐड कर देंगे तो इनकी वैल्यू जो डिग्री में आएगी 180 डिग्री होगा ही कहीं ना कहीं, ठीक है। तो इनको अब जोड़ घटा लेंगे हम, ठीक है। अब काटा पीटी कर लेते हैं, आपको पता ही चल गया होगा क्या होने वाला है इसके आगे। टू, टू और थ्री कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव फाइव टेन हो जाएगा, टेन एक्स डिग्री प्लस, ठीक है, सॉरी प्लस अभी माइनस बाद में देखते हैं, ठीक है। और ये एक सौ उनतीस डिग्री है, एक सौ उनतीस डिग्री है माइनस आठ और ये हो जाएगा माइनस एक सौ सैंतीस, हाँ माइनस एक सौ सैंतीस डिग्री और ये एक सौ अस्सी, ठीक है। टेन एक्स डिग्री बराबर आपका एक सौ अस्सी माइनस एक सौ सैंतीस, घटा लीजिए कितना आ जाएगा आपका, तिरालीस आ जाएगा। टेन एक्स की वैल्यू, टेन एक्स डिग्री की वैल्यू आ जाएगी आपकी फोर्टी थ्री। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स डिग्री की वैल्यू हो जाएगी फोर पॉइंट थ्री। और हमसे सबसे बड़े कोण की माप पूछें, आप इसमें मान लगा देंगे फाइव एक्स वाले में या किसी में मान लगा देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। आंसर इसका होगा अट्ठासी डिग्री के लमसम आएगा आपका आंसर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए आज हमने इतने ही क्वेश्चन लिए थे, आज के सेशन ख़त्म होता है। अब मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट की ओर जो हमारा आएगा कल, ठीक है। Thank you for watching friends.